Hey guys, welcome to MotorCar Gyan. Guys, आपके लिए इस वीडियो में बड़ी ही स्पेशल न्यूज लेकर आया हूं, जहां अगर आप भी Hyundai Exter CNG लेने की प्लानिंग कर रहे थे तो इस खबर को जानने के बाद एक बार तो आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं Tata Punch CNG की माइलेज और इसके Boot Space के बारे में, लेकिन साथ ही हम Tata Punch CNG और Hyundai Exter CNG को कंपेयर करेंगे इसके Engine Specifications के आधार पर, जहां हम जानेंगे कि कौन सी गाड़ी ज्यादा पावर आउटपुट दे रही है और जिसको चलाने में ज्यादा मजा आएगा। और साथ ही जानेंगे इन दोनों ही गाड़ियों में मिलने वाले Boot Space के, तो जानेंगे कि रियल वर्ल्ड कंडीशंस में कौन सी गाड़ी ज्यादा practical साबित होती है। जैसे कि टाटा मोटर्स ने हाल ही में ट्विन सिलेंडर टेक्नोलॉजी वाली कारें पेश की हैं, इसमें Tata Punch CNG भी शामिल है, जहां इस एसयूवी को कंपनी ने सात लाख दस हजार रुपए की शुरुआती कीमत पर लॉन्च किया है। वहीं टाटा ने हाल ही में सबसे छोटी एसयूवी के Boot Space और ARAI सर्टिफाइड माइलेज का खुलासा किया है। तो चलिए जानते हैं दोनों ही गाड़ियों के बीच में Engine Specifications, पावर आउटपुट और माइलेज के आधार पर आने वाले अंतर के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं दोनों ही गाड़ियों के इंजन पावर ट्रेन की, जहां दोनों ही गाड़ियों में मिलता है 1.2 लीटर पेट्रोल सीएनजी इंजन। तो इंजन पावर ट्रेन के मामले में दोनों ही गाड़ियों में कोई भी अंतर देखने को नहीं मिलता है। अब बात करते हैं इनके Engine Displacement की, तो जहां पंच सीएनजी में मिलता है 1199 सीसी का इंजन, वहीं एक्स्टर सीएनजी में मिलता है 1197 सीसी का इंजन। तो Engine Displacement के मामले में Tata Punch CNG का इंजन 2 सीसी ज्यादा है एक्स्टर सीएनजी में मिलने वाले इंजन के मुकाबले। वहीं बात करें इन दोनों ही इंजन से मिलने वाली पावर आउटपुट की, तो पंच सीएनजी में मिलती है 73.5 बीएचपी की पावर और 103 एनएम का टॉर्क। वहीं एक्स्टर सीएनजी में मिलती है 69 बीएचपी की पावर और 95 एनएम का पीक टॉर्क। तो पावर आउटपुट मामले में भी पंच सीएनजी बाजी मारती हुई दिख रही है, जहां पंच सीएनजी का इंजन 4.5 पीएस की पावर ज्यादा निकालता है as compare to Hyundai Exter CNG के इंजन से। वहीं Tata Punch CNG का इंजन 8 एनएम का टॉर्क ज्यादा प्रोड्यूस करता है as compare to Hyundai Exter CNG के मुकाबले। रही बात Transmission की, तो दोनों ही गाड़ियों में मिलता है 5 स्पीड मैनुअल Transmission. तो Transmission के मामले में दोनों ही गाड़ियों में कोई भी अंतर देखने को नहीं मिलता है। अब आते हैं मेन मुद्दे पर, जो है दोनों ही गाड़ियों से मिलने वाली माइलेज, जिसको जानने के बाद काफी लोगों का माइंड चेंज होने वाला है। और जो लोग Hyundai Exter CNG को बाई करने की सोच रहे थे, हो सकता है कि इसके बाद वो लोग Tata Punch CNG को प्रेफरेंस दे दें। तो गाइस, सबसे पहले जानते हैं पंच सीएनजी की माइलेज। तो यहाँ पर पंच सीएनजी दे रही है 26.9 किलोमीटर पर केजी की माइलेज। इसकी तुलना में Hyundai Exter CNG दे रही है 27.1 किलोमीटर पर केजी की माइलेज। तो यहाँ पर आप साफ देख सकते हैं कि दोनों ही गाड़ियों में जस्ट मामूली सा अंतर है माइलेज के मामले में। बात करूं दोनों ही गाड़ियों के मामूली से माइलेज के अंतर की, तो यहाँ पर Hyundai Exter CNG 0.11 kilometre पर केजी की माइलेज ज्यादा देती है Punch CNG में मिलने वाली माइलेज से, जो कि ना के बराबर है। और मुझे नहीं लगता कि Hyundai Exter CNG ग्राहकों को माइलेज के आधार पर अपनी तरफ अट्रैक्ट कर पाने में कामयाब होगी। अब जान लेते हैं दोनों ही गाड़ियों में मिलने वाले सीएनजी टैंक कैपेसिटी की, तो दोनों ही गाड़ियों में मिलते हैं 60 लीटर सीएनजी टैंक। हालांकि Tata Punch में 30-30 लीटर के दो सिलेंडर दिए गए हैं, जिसकी वजह से Tata Punch CNG के Boot में अच्छी खासी जगह मिल जाती है सामान रखने के लिए। वहीं बात करूं Hyundai Exter CNG के Boot Space की, तो यहाँ पर नाम का ही Boot Space मिलता है, जिसमें मेरे हिसाब से आप छोटे छोटे दो तीन सब्जियों के थैले रख सकते हैं। जहां Tata Punch CNG twin cylinder technology के साथ आती है, जिसकी वजह से Tata Punch CNG में 210 लीटर का Boot Space मिलता है। वहीं अगर इसको कंपेयर करूं पंच पेट्रोल वेरिएंट में मिलने वाले 319 लीटर के Boot Space से, तो ये लगभग 109 लीटर कम है। हालांकि Punch CNG का Boot Space साइज और कंफर्ट के मामले में अन्य सीएनजी राइवल्स की तुलना में काफी बड़ा है, जहां इसकी राइवल Hyundai Exter CNG एक बड़े सीएनजी सिलेंडर के साथ आती है, जो लगभग सभी स्टोरेज स्पेस को खत्म कर देती है। जैसे कि मैंने आपको ऊपर बताया कि Hyundai Exter CNG के Boot Space में आप मात्र दो तीन सब्जी के थैले ही रख सकते हैं। हालांकि थ्री सिलेंडर इंजन होने के बावजूद भी Punch CNG Exter CNG की तुलना में अधिक पावर जनरेट करने में सक्षम है। गाइस, जब से Tata Punch CNG लॉन्च हुई है, मैंने अपने सभी वीडियोस में इसकी माइलेज को लेकर एक ही बात कही थी कि ये गाड़ी 25 किलोमीटर पर केजी से ज्यादा की माइलेज देने में सक्षम है, और मेरी इस बात को टाटा द्वारा जारी किए गए Punch CNG के माइलेज के आंकड़ों से बल मिलता है। तो गाइज, ये थी Tata Punch CNG की माइलेज और Boot Space के बारे में सारी जानकारी। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक करें। तो जय हिंद दोस्तों, हैव अ गुड डे।